Hello everyone, welcome back to my channel Pushpa Singh all in one channel. और आज की जो video है वो मैं किचन से रिलेटेड लेके आई हूँ कि मैं अपने किचन को कैसे डेली बेस पे वो क्लीन करती हूँ। क्योंकि किचन को जो है वो हम डीप क्लीनिंग डेली तो नहीं कर सकते, लेकिन हाँ कुछ चीज़ों को जो है ध्यान में रखते हुए अगर उसको हम करें तो क्योंकि क्लीनिंग जो है एक हाउस वाइफ का बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट एरिया होता है, किचन जो होता है, तो उसे हमें ही जूझना पड़ता है कि किचन को कैसे मैनेज किया जाए, किचन को कैसे अच्छे से ऑर्गेनाइज किया जाए कि जब हम चाहें वो जो किचन के जो सामान है वो आसानी से हमें मिल जाए। तो बस ऑर्गेनाइजेशन में किचन का काफ़ी अपने video में शेयर की हूँ मैं, उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से उसको देख लीजिएगा। लेकिन आज जो है वो मैं किचन की जो मैं डेली क्लीनिंग करती हूँ, बस उसी के विषय में ये video है। I hope और पसंद आएगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करिएगा कि कैसा रहा ये video. और जो मेरे चैनल पे नए विजिट कर रहे हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करिए ताकि मेरे video के फीचर नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाए। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि मैं कैसे करती हूँ।
फर्स्ट हैबिट ये हमारा होना चाहिए कि जब हम बर्तन वगैरह क्लीन करें तो उसके आसपास के जो भी एरिया हैं टाइल्स वगैरह या सिंक के तो उसको उसी समय डेली क्लीन कर देना चाहिए। इससे ये होता है कि जो हमारा जो पानी के छींटे वगैरह होते हैं तो वो साफ़ हो जाते हैं और पानी जो है वो जमने नहीं पाता है। तो देखिए मैंने चीज़ों को हटा के, बर्तन वगैरह को हटा के सब पे मैंने कपड़े मार दिए हैं और अच्छे से क्लीन हो गए हैं। दूसरा हैबिट ये आ, मेरा रहता है कि जब मैं आ, कोई आ, किचन के पार्ट को क्लीन करती हूँ तो उसको अच्छे से क्लीन करती हूँ, ड्रॉल वगैरह चाहे जो भी हैं। ये नहीं कि हल्का सा साफ़ कर दिया और उसको फिर मैं आ, बाद में हम उसको साफ़ कर देंगे। देखिए कितने गंदगी निकली है। तो ये मैं अपने जो ड्रॉल हैं तीनों मेरे, मैं उसकी आज क्लीनिंग कर रही हूँ यहाँ पे। और अच्छे से जो चारों तरफ के जो एरिया हैं ये मैंने आज क्लीन किया। और क्लीन का जो जिससे मैं क्लीन कर रही हूँ उसमें मैं हल्का सा विनेगर मिलाया है और उसमें विम जेल मिलाया है और उसी से ये फाइबर के कपड़े से मैं इसको क्लीन कर रही हूँ और अच्छे से ये क्लीन हो जाते हैं। तो इस तरह से आप भी अपने किचन को अच्छी तरह से जो भी ड्रॉल साफ़ करिए तो उसको क्लीन करिए। और उसके आसपास के जो भी चारों तरफ के जो एरिया हैं उसको, क्योंकि स्टील है तो ज़्यादा नहीं लगता है समय इसमें, तुरंत वो साफ़ हो जाता है। और ये मेरा सोल्यूशन है जो आप देख रहे हैं। तो इस तरह से मैंने क्लीन करके इसमें बर्तनों को जो है अच्छे से रख दिया है। और तो ये जो तीनों ड्रॉल है मेरे, मैंने इसको तीनों को क्लीन किया है जैसा आप देख रहे हैं। और जब भी बर्तन फिर इसमें आप जमाइए तो उसको भी हल्का सा पोंछ के फिर आप उसमें रखिए। तो मैंने ये तीनों ड्रॉल अच्छे से साफ़ कर लिए हैं, आप इस तरह से देख सकते हैं। और ये जो बास्केट मैंने रखा है वे करम यूटेंसिल्स का, तो मैंने उसको भी आज मैंने मॉर्निंग में क्लीन किया था। तो इस तरह से समय समय पर अगर ये क्लीन होते रहें तो जो है हमारा ड्रॉल वगैरह हमेशा साफ़ रहेगा। तो अब मुझे इसमें अब काफ़ी दिन तक इसमें समय नहीं देना पड़ेगा और हार्डली मुझे पंद्रह से बीस मिनट इसमें लगे हैं और मेरे देखिए अच्छे से ये क्लीन हो गए हैं। और तो इस तरह से और इधर बर्तन भी मेरे साफ़ हो गए हैं। तो इस तरह से मैं अपने ये दूसरा हैबिट है ये मेरा। थर्ड हैबिट ये होता है कि जब हम चपाती बनाते हैं तो बनाने के बाद हम गरम जब चूल्हा रहता है तो गैस को हम नहीं साफ़ करते हैं। तो सबसे बढ़िया इसका तरीका ये है कि आप किसी भी सूखे कपड़े से या किचन टॉवल पेपर से आप उसको सूखा ही जो आटे के छींटे गए हैं उसको आप आसानी से हटा सकते हैं इस तरह से। तो देखिए कितनी आसानी से हट जा रहे हैं। और फिर बाद में हमको इसको साफ़ करने के लिए समय नहीं देना पड़ेगा और जो हमारा किच गैस स्टोव है वो अच्छी तरह से साफ़ हो जाएगा। इस तरह से देखिए। और उसी से जब हम जिसमें हम आटा लगाते हैं उसको भी सूखा ही इस तरह से पोंछ के और उसके जगह पे उसको हम रख देंगे। तो इस तरह से करने से होता है कि हमारे समय की बचत भी होती है और जो हमारा काम है उसी समय वो फिनिश हो जाता है। तो हमें अलग से समय जो है उसको नहीं देना पड़ता है। तो इस तरह से है जो मेरे सारे जो मैंने इस पे ले लिए हैं पेपर में और इसको उठा के सिंक में आप उसको डाल सकते हैं। तो सफाई का फिर जो है बाद में झंझट नहीं रहता है। तो इस तरह से मैं करती हूँ।
फोर्थ हैबिट ये रहता है मेरा कि जो स्पाइसी सेट है मेरे, जैसे आप देख रहे हैं जो मैं डेली अपने यूज़ करती हूँ, उसको भी मैं ये जो ऊपर वाला भाग है तो उसको भी मैं हमेशा डेली क्लीन करके रख देती हूँ। क्योंकि जो है, जो चम्मच वगैरह जो होते हैं उसमें तो एक दूसरे में जो उसके मसाले हैं मिक्स होते रहते हैं। तो इस तरह से ऊपर से ऐसे पोंछ के देख सकते हैं, ऊपर से ऐसे पोंछ के चारों तरफ से और उसको आप उसमें रख सकते हैं। और पांचवा हैबिट ये है कि जब हम बर्तन वगैरह जो धोते हैं तो कभी-कभी होता है कि हम उसमें ऐसे ही बर्तन को धुल के उसको ऐसे रख देते हैं, तो उसमें हल्का सा विम जेल डाल के इस तरह से और उसको चारों तरफ हाथ से रगड़ के और उसी से जो आपका सिंक एरिया है इस तरह से चारों तरफ से धुल के इस तरह से आपका सिंक जो है साफ़ हो जाएगा। और जो आपके ये स्क्रब वगैरह हैं, स्पंज वगैरह हैं जिससे आप बर्तन वगैरह धोते हैं, उसी से टोटी वगैरह करके आप इस तरह से करेंगे तो आपका स्पंज भी साफ़ हो जाएगा और बाकी सिंक और टोटी वगैरह भी कर सकते हैं। तो ये मैं डेली करती हूँ इतना, क्योंकि जब ये खाने के जो कण होते हैं तो उसमें जो है स्पंज वगैरह में फंस जाते हैं, तो ऐसे करने से जो है स्मेल नहीं करेगा, बदबू नहीं आएगी। और इस तरह से किसी तरह से आप किसी ऑर्गेनाइज़र में साबूदानी का मैंने यहाँ लिया है, अगर आपके पास कोई भी चीज़ अवेलेबल हो तो आप उसमें रख सकते हैं जाकि उसका पानी निकल जाए। और विम में रखने से होता है कि जो विम जो होता है वो गलने लगता है पानी उसमें निथर के। तो इस तरह से, और देखिए कितनी अच्छी तरह से ये क्लीन हो गए हैं। तो ये मेरा हैबिट रहता है डेली का, ये मेरा प्रोसीजर है। और उसके बाद ये छठा हैबिट है कि जब मैं कोई चीज़ डेली बेसिस पे निकालती हूँ इसमें अपने ड्रॉल में से, तो को, कोई भी डब्बे में से कोई भी चीज़ अगर निकालती हूँ तो उसको मैं टॉल से पोंछ के, क्योंकि जब ड्रॉल में से डब्बे निकलते हैं तो उस पर मैं अपने ही हाथों के जो है गंदगी लग जाती है, तो उसे जो किचन के तौलिया होती है तो उसी से पोंछ के आप फिर उसको अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। और उसी टॉवल से जो है आसपास के एरिया को भी क्लीन कर देना चाहिए इस तरह से। तो इससे ये भी होगा कि हमको अलग से जो है समय नहीं देना पड़ेगा और इस तरह से जो है सारा वो चीज़ क्लीन हो जाएगा।
सेवन हैबिट है कि जो ये मेरा एक और है मेरा स्पाइसी, इसमें मैं जो ये सेंधा नमक वगैरह जो होता है, काला नमक जो होता है और ये पैकेट के जो मसाले वगैरह जो आते हैं, तो मैं इसमें ही फिल करके रखती हूँ। और जब भी मैं निकालती हूँ, जो आप खाली देख रहे हैं, तो जब भी इसमें से आपके जो मसाले खाली हों तो उसको धुल के फिर इसमें फिल करें, तो इस तरह से आपके जो स्पाइसी सेट अगर आप इस तरह से रखे हैं तो वो क्लीन हो जाते हैं। तो फिर अलग से फिर उसमें क्लीन करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। आठवां हैबिट ये है कि जो हमारे जो किचन जिससे हम साफ़ करते हैं, उस कपड़े को रात में गैस वगैरह साफ़ करने के बाद उस पर हल्का सा भी जेल डाल के और नाइट में उसको क्लीन करके और अच्छी तरह से उसको फैला दीजिए। इससे हो, होगा कि जो उसमें स्मेल वगैरह जो कभी-कभी हो, होता है कि आ जाते हैं और जो जर्म फ्री वो रहेंगे, उसमें बैक्टीरिया नहीं रहेंगे और नाइट भर नाइट में वो सूख जाएंगे और फिर नेक्स्ट डे जो है वो फिर सफाई के लिए तैयार हो जाएंगे। तो इस तरह से मैं डेली करती हूँ।
तो देखा आपने, आ, मैंने छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान में रख के मैं इस तरह से अपने किचन की क्लीनिंग करती हूँ, डेली मैं करती हूँ। और आ, क्योंकि हार्डली ज़्यादा नहीं लगता है, मुश्किल से दो से तीन मिनट लगते हैं अगर मैंने जो अपने हैबिट्स दिखाए हैं। तो अगर इस तरह से आप उसको फॉलो करेंगे तो आपके भी किचन हमेशा नीट और क्लीन दिखेंगे। हैबिट है, मैं किचन के जो मैं यूज़ करती हूँ, मैंने वो आप लोगों के लिए शेयर किया है। कभी-कभी होता है कि कुछ चीज़ें हमारे दिमाग में जो होती हैं कि चलो छोड़ देते हैं, उसको हम बाद में कर लेंगे, वो चीज़ें वो तुरंत वो, वो कर दें। तो इससे अच्छा ये है कि हम उसी चीज़ को उस जगह पे वो फिनिश कर दें। और ये भी बात होता है कि जब हम किचन में रहते हैं तो ये कोशिश करना चाहिए कि जो हमारे काम हैं उस चीज़ को फिनिश करके ही हम फिर दूसरे वर्क में जाएं। तो ऐसे ऐसे ये रहेगा कि कम से कम आपका जो एक पार्ट है, और जैसे किचन का हो गया, बेडरूम क्या का हो गया, तो इस तरह से वो साफ़ हो जाता है। तो फिर वो दूसरे पे जो है ध्यान नहीं जाता है। तो बस यही मैंने कुछ आपको हैबिट बताए हैं। I hope like you, और कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करिएगा। तो चलिए फिर मैं इस वीडियो का एंड करती हूँ और आप लोगों से अपने अगले video में मिलती हूँ। तब तक के लिए बाय बाय।